मेरे पहरे देश्वासियो जब कश्मीर या स्रीनगर की बात होती है तो सबसे पहले हमारे सामने उसकी वादियां और डल जिल की तस्वीर आती है हम में से हर कोई डल जिल के नजारों का लुप्त उठाना चाहता है लेकिन डल जिल में एक और बात खास है डल जिल अपने स्वादिस्त लोटस टिम्स कमल के तनों या कमल ककड़ी के लिए भी जानी जाती है कमल के तनों को देश में अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम से जानते है कश्मीर में नादु कहते है कश्मीर के नादु की डिमान लगातार बढ़ रही है इस डिमान को देखते हुए डल जिल में नादु की खेती करने वाले किसानों ने एक एपियो पनाया है इस FPO में करीब 250 किसान शामिल हुए हैं। आज ए किसान अपने नादरू को विदेशों तक भेजने लगे हैं। अभी कुछ समय पहले ही इन किसानों ने दो खेप ये भेजी हैं। ये सफलता कश्मीर का नाम तो कर ही रही है साथ ही इस से सेंकडों किसानों की आमदनी भी बड़ी है। साथियों कश्मीर के लोगों का क्रिसी से ही जुड़ा हुआ ऐसा ही एक और प्रयास इन दिनों अपनी कामियाबी की खुश्पु फैला रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मैं कामियाबी की खुश्पु क्यों बोल रहा हूँ। बात है ही खुश्पु की। सुगंद की ही तो बात है। दरसल जम्मू कश्मीर के डोड़ा जिले में एक कस्बा है बदरवा। यहां के किसान दसकों से मक्के की पारमपारी खेती करते आ रहे थे। लेकिन कुछ किसानोंने कुछ अलग करने की सोची। उन्होंने फ्लोरी कल्चर यानि फूलों की खेती का रुक किया। आज यहां के करीब पच्चीस सव किसान डाई हजार किसान लेवेंडर की खेती कर रहे हैं। आज लेवेंडर के साथ साथ इनकी सफलता की खुश्बू भी दूर दूर तुक फैल रही है। साथियों, जब कश्मीर की बात हो, कमल की बात हो, फूल की बात हो, सुगंद की बात हो, तो कमल के फूल पर विराजमान रहने वाली माशार्दा का स्मराना बहुत स्वाबाविक है। कुछ दिन पूर्वे ही कुपवडा में माशारदा के भव्य मंदिर का लोकारपन हुआ है। ये मंदिर उसी मार्क पर बना है जहां से कभी सारदा पीट के दर्शनों के लिए जाया करते थे। स्थानिय लोगों ने इस मंदिर के निर्मार में बहुत मदद की है। मैं इस सुपकारे के लिए बहुत बहुत बदाई देता हूँ।